स्वागत है आप सभी का stock market hill में। आज की वीडियो में बात करेंगे India Power Corp Ltd के बारे में। इस स्टॉक में करंट लेवल पे बाइंग करनी चाहिए या फिर अभी थोड़ा सा हमें वेट करना चाहिए और नीचे आने का इस स्टॉक का, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करिए। तो ये स्टॉक पंद्रह रुपये तीस पैसे पे क्लोज हुआ है ग्यारह मार्च को और दो परसेंट इस स्टॉक में हमें उछाल देखने को मिला है। तो आइए इस स्टॉक के चार्ट की ओर हम चलते हैं। तो यहाँ पर ये स्टॉक का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक इसमें पैटर्न है। इस स्टॉक में जब भी मैं यहाँ पे अगर आपको दिखाऊं तो इस स्टॉक में जब भी बीस परसेंट का सर्किट फिल्टर चेंज होता है, बीस परसेंट का जब भी सर्किट फिल्टर होता है, तब ये स्टॉक लगातार अपर सर्किट लगाते हुए साठ परसेंट का रिटर्न दे देता है। इस स्टॉक ने हमेशा ऐसा किया है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे भी स्टॉक ने ऐसा किया, बीस बीस परसेंट का सर्किट, यहाँ पे भी इस स्टॉक ने बीस बीस परसेंट के तीन सर्किट लगाए हैं, यहाँ पर भी स्टॉक ने बीस परसेंट का सर्किट लगाया है। तो ये स्टॉक जब भी बीस परसेंट का इसका सर्किट फिल्टर हो जाता है तो इस स्टॉक में अपर सर्किट लगता है। यहाँ पे मैं अभी आपको दिखाता हूँ, आप अपना फोकस आप बस यहाँ पे रखिएगा, इस पॉइंट पे अपना फोकस रखिएगा। जब मैं अपना माउस यहाँ पे हवर करूँ तो ये देखिए यहाँ पर देखिए दस परसेंट था, लेकिन अगले दिन देखिए बीस परसेंट, ये देखिए बीस परसेंट, फिर अगले दिन ये देखिए अगले दिन बीस परसेंट, ये बीस परसेंट। तो लगातार तीन दिन इसमें सर्किट लगा है। पहले दिन सर्किट नहीं लगा था हालांकि इसमें, लेकिन दूसरे दिन लगा है सर्किट और तीसरे दिन लगा है। और यहाँ पर अगर हम देखें पिछली बार जब इसमें सपोर्ट लिया था इस स्टॉक ने तो फिर बीस परसेंट बढ़ा था, और उसके बाद देखिए फिर ये स्टॉक बीस परसेंट बढ़ा, दो दिन लगातार बढ़ा था। उसके बाद हम नेक्स्ट दिन देखेंगे तो नेक्स्ट दिन का हाई जो था वो हाई ऑलमोस्ट था दस परसेंट तक। तो ये स्टॉक लगातार कब बढ़ता है, सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या है, बीस परसेंट का सर्किट फिल्टर होना चाहिए। देखिए इसमें भी बीस परसेंट बढ़ा है, इसमें भी बीस परसेंट बढ़ा है, इधर भी देखिए बीस परसेंट बढ़ा है, इधर भी देखिए बीस, इधर भी बीस, मतलब कुल मिला के एंड में ये निष्कर्ष निकल रहा है कि ये स्टॉक तभी बढ़ेगा जब इसका सर्किट फिल्टर बीस परसेंट का हो जाता है। अगर यहाँ पे देखिए सपोर्ट तो इस स्टॉक ने ले लिया है, यहाँ पर इस स्टॉक ने सपोर्ट लिया है, लेकिन सपोर्ट लेने से कोई यहाँ पे बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलेगा क्योंकि अभी इस स्टॉक का सर्किट फिल्टर पाँच परसेंट का है। अब इस स्टॉक में ऑपरेटर्स देखते हैं जब बीस परसेंट का सर्किट फिल्टर होता है तब इसमें जंप करके बाइंग करते हैं और ये स्टॉक बहुत ज़्यादा रिटर्न दे देता है। तो बाइंग जिनको करनी है, लेवल अच्छा है बाइंग का, यहाँ से स्टॉक आगे जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये स्टॉक का सर्किट फिल्टर यहाँ पे क्लियरली मेंशन है एनएसई की वेबसाइट पे, इसका प्राइस बैंड फाइव परसेंट है। अभी जब जैसे ही बीस परसेंट होगा वैसे ही मैं आपको एक वीडियो बना के नोटिफाई कर दूंगा। तो इसी, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर हिट करिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले। तो जैसे बीस परसेंट होगा तब इस स्टॉक में ऊपर के लेवल्स देखने को मिलेंगे। तो यहाँ से ये स्टॉक का जो लेवल होगा नेक्स्ट लेवल बनता है, यहाँ से मैं अभी ड्रॉ करके दिखाता हूँ।
चौबीस रुपए तक ये स्टॉक आराम से जा सकता है करंट लेवल से। तो अभी इसका प्राइस चल रहा है पंद्रह रुपए, चौबीस रुपए आराम से ये स्टॉक जा सकता है। तो करंट लेवल पे जिनको बाइंग करनी है वो कर सकते हैं। एक अच्छा यहाँ पे ये एक अच्छे प्राइस पे ये स्टॉक मिल रहा है बाइंग के लिए और ट्वेंटी फोर एक सेलिंग लेवल होगा यहाँ से। एक बात ध्यान रखनी है, क्या ध्यान रखनी है कि जैसे ही बीस परसेंट का सर्किट फिल्टर होगा तो ये स्टॉक तुरंत सर्किट लग जाएगा उसी दिन से। यहाँ पे ये ऐसा है जैसा मैं एनालिसिस कर रहा हूँ उस हिसाब से ये पता चल रहा है। तो आइए इस स्टॉक के फंडामेंटल हम जानते हैं। ये कंपनी का मार्केट कैप अगर हम देखेंगे तो 1480 करोड़ का मार्केट कैप है, स्मॉल कैप है कंपनी, और पंद्रह रुपये बीस पैसे प्राइस चल, हाई इसका इकतीस रुपये बीस पैसे और लो है ग्यारह रुपये साठ पैसे। तो ऑलमोस्ट ये चार रुपये चार रुपये ऊपर चल रहा है अपने लो के। तो यहाँ पे एक अच्छी बात है। और बुक वैल्यू भी सत्रह है और सत्रह से कम इसका करंट प्राइस है, एक काफ़ी पॉजिटिव सिग्नल है। R O C R O E यहाँ पे पॉजिटिव है। R O C R O E trading मतलब कि शॉर्ट टर्म के लिए मैटर नहीं करेंगे, लॉन्ग टर्म के लिए किसी भी कंपनी में ये दोनों फैक्टर डिपेंड करते हैं। फेस वैल्यू एक रुपए की है। अब यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग साठ परसेंट है ऑलमोस्ट और सिक्सटी सेवन परसेंट प्लेज्ड है। डेप्थ कंपनी में दो सौ पचपन करोड़ का है, एसेट ढाई सौ करोड़ के है कंपनी के पास और पंद्रह सौ करोड़ का कंपनी के पास रिजर्व है। यहाँ पे renewable energy generation and smart grid पे कंपनी काम करती है, पावर सेक्टर की बेसिकली कंपनी है। और मैं पुरानी वीडियो में भी आपको बता चुका हूँ कि पावर सेक्टर कितना आगे ज़्यादा आपको गेन दे सकता है। तो यहाँ पे कंपनी डेप्थ अपना रिड्यूस कर रही है। एक अच्छा पॉइंट यहाँ पे ये भी है कि कंपनी अपनी बुक वैल्यू से 0.90 टाइम्स ट्रेड कर रही है और डिविडेंड भी देती है कंपनी। इतना penny stock डिविडेंड देते हैं ऐसा बहुत कम हमें सुनने को मिलता है, लेकिन ये कंपनी डिविडेंड दे रही है जो कि अच्छी बात है। यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कंपनी एक अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है, लेकिन यहाँ पे सेल्स बढ़ी है। मैं अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही कंपनी, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर आप यहाँ से देखेंगे तो कंपनी अपने क्वार्टर के रिजल्ट को घटा रही है, मतलब यहाँ पे कंपनी के नतीजे थोड़े से यहाँ से खराब आ रहे हैं। तो फंडामेंटली थोड़ी सी कंपनी वीक हो रही है, लेकिन सेल्स अगर हम देखेंगे तो सेल्स के प्रोस्पेक्टिव से कंपनी पिछले दो सालों की तुलना में आगे आ चुकी है। और बात करें यहाँ पे कंपनी के प्रॉफिट की तो माइनस चार परसेंट और माइनस दो परसेंट सेल्स है पिछले पाँच सालों में। तो कंपनी अभी फंडामेंटली स्ट्रांग इतनी भी नहीं है, तो अगर शॉर्ट टर्म के लिए ये स्टॉक प्रेफर करते हैं आप तो बहुत अच्छा रहेगा। लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी ऐसा हो सकता है कि आपको ज़्यादा बेनिफिट ना दे, क्योंकि शॉर्ट टर्म में इसमें बहुत जल्दी गेन देखने को मिलता है। लॉन्ग टर्म में कंपनी ओवरऑल स्विंग एक साइडवेज मूवमेंट करती है, इसलिए कंपनी में ज़्यादा बेनिफिट लॉन्ग टर्म के लिए आपको शायद ना मिले। बाकी पावर सेक्टर की कंपनी है, कुछ भी यहाँ पे हो सकता है, लेकिन शॉर्ट टर्म में मुझे यहाँ से गेन ज़्यादा देखने को मिल रहा है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।